गाँव में चाउमीन का चलन अभी अच्छे से नहीं आया था, लेकिन सुरेश शहर से चाउमीन बनाना सीख कर गाँव में ठेला लगाता है।
अरे ये केचुआ है क्या भैया? कैसे खाया जाता है? <laughs>
अरे नहीं नहीं, ये चाउमीन है। चाउमीन शहर में खाया जाता है।
कितने की दे रहे हो सुरेश?
दस रुपए की प्लेट भरकर। तभी वहाँ शहर से पढ़ा एक लड़का आता है। जरा एक प्लेट चाउमीन तो देना। सुरेश उसे चाउमीन देता है। उसे चाउमीन खाता देख गाँव वाले भी उससे चाउमीन ले लेते हैं और खाने लगते हैं।
अरे वाह सुरेश भैया, कमाल की बनाए हो। दो प्लेट मेरे बच्चों के लिए भी पैक कर दो।
बस फिर क्या था? सुरेश का ठेला लगता है और चाउमीन खरीदने वालों की लाइन लग जाती है। तभी वहाँ से गाँव का साहूकार होकर गुजरता है।
और ये क्या भीड़ लगी है? लगता है झगड़ा हो गया है गाँव में। चलूँ मैं अभी तो मज़े ले लूँ। <laughs> अरे कहाँ है इतनी भीड़ लगी है यहाँ? लड़ाई हो गई है क्या?
अरे साहूकार साहब, ना ना ना, कोई लड़ाई ना हुई है। ये तो सुरेश की दुकान है चाउमीन की। हम लोग चाउमीन खाने आए हैं, आप भी खाइए ना।
साहूकार चाउमीन खाता है और सुरेश की तरफ़ देखता है, जो सारे दिन के पैसे गिन रहा होता है।
अरे सुरेश, क्या लागत है इस काम की?
अरे साहूकार जी, आप अब आए हैं तो ये पूरे दस हज़ार रुपए ले जाइए, जो पिछले साल शहर जाने से पहले आपसे लिए थे ना। लागत तो क्या कहे, जो आपने दिया था उसी में सीखा भी है और दुकान भी खोल ली।
अरे पैसे इतने जल्दी क्या ज़रूरत थी?
कैसे ज़रूरत नहीं थी साहूकार जी, इतना मोटा ब्याज कहाँ से भरते? साहूकार को अब सुरेश की दुकान को हड़पने की लालच आ जाती है।
नाना करते ये सारे दिन में पाँच सौ रुपए कमा ही लेता है। अरे गाँव में ये ऐसे ही कमाता रहा तो कहीं ब्याज का काम ना शुरू कर दे। अरे भैया, कोई ना कोई जुगाड़ तो करना पड़ेगा।
अब साहूकार घर आ जाता है और अपनी बीवी को सारी बात बताता है।
हाँ जी, ये तो मैंने भी सुना है कि सुरेश के हाथ की चाउमीन नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया।
अरे हाँ हाँ सही ही कहते हैं, मैं अभी खा कर ही आ रहा हूँ। अरे भाग्यवान कितना अच्छा हो ना, अगर वो पैसा हम लोगों को मिल जाए, क्यों?
हैं? हाँ वो तो है, लेकिन कैसे? हम लोगों को तो चाउमीन बनाना आता ही नहीं है।
साहूकार और उसकी बीवी अब रोज चुपके से सुरेश के घर जाते हैं और खिड़की से उसे चाउमीन बनाते देखते। अब क्या था, दोनों को चाउमीन बनाना आ जाता है। फिर एक रोज।
और सुरेंद्र, तुझे साहूकारनी ने बुलाया था, बोल रही थी कि बेटे के जन्मदिन में दस किलो चाउमीन का ऑर्डर देना है, बना दोगे ना?
अरे हाँ हाँ साहूकार जी, मैं ज़रूर बना दूँगा। कब देना है घर में दस किलो चाउमीन?
अरे वो तो तू घर आकर पता कर लेना, मैं नहीं बता पाऊँगा।
ठीक है शाम को काम निपटा कर आ जाता हूँ। सुरेश साहूकार के घर जाता है, लेकिन वहाँ मियाँ बीवी मिलकर उसे बंधक बना लेते हैं।
अरे मुझे क्यों बाँध रखा है? मुझे छोड़ दो। <laughs> आज से तेरा ठेला मैं लगाऊँगा और बहुत सारे पैसे कमाऊँगा।
साहूकार एक आदमी को सुरेश की निगरानी में लगा देता है और वहाँ से चला जाता है। अगले दिन।
अरे साहूकार जी, आप कब से चाउमीन बेचने लगे और अपना ये सुरेश कहाँ गया?
अरे वो तो शहर गया है, उसका कोई काम निकल आया था, बोल रहा था कि जब तक वो ना आए तब तक मैं ही उसके ठेले का काम कर दूँ। पैसे भी तो बहुत उधार ले रखे थे उसने, लगता है कर्जा भरने के डर से भाग गया है।
अरे पर वो तो बोल रहा था कि उसने सारा कर्जा उतार दिया है और वो क्यों भागेगा? इतना तो कमा रहा था।
अरे मुझे क्या पता। अरे चाउमीन खाना है तो बोलो, नहीं तो भागो यहाँ से।
अरे हाँ हाँ दे दो दे दो। अब तो चाउमीन खाना पूरे गाँव के लोगों के लिए आदत ही बन गया है। ना खाओ तो नींद ना आए।
हाँ हाँ तो लो और निकालो पचास रुपए।
पचास रुपए क्यों? सुरेंद्र तो दस रुपए में देता था।
अरे वो पागल था, मैं थोड़ी ना हूँ।
गाँव वाले जिनको चाउमीन की लत लग गई थी वो करते भी क्या?
दे दो और ये लो पचास रुपए।
लेकिन फिर साहूकार उन लोगों को प्लेट में थोड़ी सी चाउमीन रख देता है।
अरे ये क्या, पैसे पाँच गुना ज़्यादा और चाउमीन बस इतनी सी। अरे साहूकार साहब, भगवान से तो डरो।
बस फिर क्या था, साहूकार की मन मर्ज़ी चलने लग जाती है और गाँव वाले करते भी क्या। एक रोज।
मुझे तो लगता है कि सुरेश को साहूकार ने मार डाला होगा, क्योंकि उसका काम इतना अच्छा चल रहा था, फिर वो क्यों जाता? और वो भी साहूकार के हवाले दुकान करके। ना बाबा ना।
अगले रोज।
<laughs> भाग्यवान देखो तो जरा, इस सुरेश भी ना कितना पागल था। जिस काम से वो ज़्यादा पैसे बना सकता था उससे इतने कम पैसे छाप रहा था। पचास रुपए प्लेट में भी गाँव वाले खूब खा रहे हैं चाउमीन।
हाँ जी, और जितने में वो लोगों को दस प्लेट खिलाता था <laughs> भर भर कर हम लोग उतने में बीस प्लेट बना रहे हैं, क्यों जी? <laughs>
वहीं सुरेश रोज भगवान से माँगता कि बस एक बार वो किसी तरह वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाए, लेकिन उसकी हर कोशिश नाकामयाब होती। फिर एक दिन।
अरे भाग्यवान, ऐसा कुछ करो कि चाउमीन बनाने का खर्चा आधा हो जाए, जिससे हम लोगों को और मुनाफा हो।
ना जी, मुझे तो कोई तरकीब ना सूझ रही।
अरे सुनो, एक काम करते हैं। चाउमीन बनाने में जो सब्ज़ी लगती है वो मंडी में लेने तुम देर रात चली जाना। तब तक वो सारी सड़ी गली सब्ज़ी जो दुकानदार वहीं फेंक जाते हैं वो उठा कर ले आना फ्री में।
अरे वाह जी वाह, आप तो बहुत समझदार हैं जी।
बीवी वैसा ही करती है, लेकिन अब लोग चाउमीन खाते तो मुँह बनाकर। फिर एक बार।
अरे राम राम राम, ये पेट में दर्द काहे हो रहा है?
हाय रे हाय, मेरा भी पेट दर्द के मारे फटा जा रहा है।
सभी को शक हो जाता है कि उन लोगों को चाउमीन खाने से ही ये बीमारी हो गई है। वहीं दूसरी तरफ़ जो आदमी सुरेश की निगरानी कर रहा था, वो सो रहा होता है और मौका देखकर सुरेश वहाँ से भाग जाता है। सुरेश गाँव वालों के पास जाकर उन्हें सब कुछ बता देता है। बस अब क्या था, साहूकार के घर पुलिस पहुँच जाती है।
चलो, तुमने गाँव के लोगों को खराब सब्ज़ी वाली चाउमीन खिलाकर बीमार किया और सुरेश को बंधक बनाया। तुम्हें इसीलिए हम गिरफ़्तार कर रहे हैं।
साहूकार को पुलिस ले जाती है और फिर अगले दिन से सुरेश का ठेला गाँव के बाज़ार में लग जाता है, जहाँ अब पहले से ज़्यादा भीड़ होती है। गंवार सास। ममता ने अपने बेटे को पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाया। अब वो शहर में अपने परिवार के साथ रहता है। एक दिन ममता का बेटा रोहन अपनी पत्नी आलिया से कहता है,
अरे आलिया, सुनो, माँ अब से गाँव में नहीं रहेगी, वो हमारे साथ यहीं रहेंगी शहर में। उनका कमरा आज नौकर से बोलकर अच्छे से साफ़ करवा देना।
ओह, आज तो मेरी किटी पार्टी है, फिर मुझे जिम और फिर शॉपिंग, ठीक है कल करवा दूँगी।
अब अच्छा, लेकिन माँ के सामने ये कपड़े नहीं चलेंगे हाँ? तुम्हें साड़ी या सूट पहनना होगा।
अरे बिल्कुल भी नहीं, मेरे मम्मी पापा ने इतना पैसा लगाकर शादी इसलिए नहीं की थी कि मैं अपनी मर्ज़ी के कपड़े पहन ओढ़ भी ना सकूँ।
अरे चलो गुस्सा मत हो, लेकिन कुछ दिन तो माँ की खुशी के लिए कर सकती हो ना।
लेकिन आलिया मानती नहीं। माँ आती है सिंपल सी साड़ी, झोला और चप्पल पहनकर। अरे रोहन, मैं इनके साथ कैसे रहूँगी? मेरी फ्रेंड्स क्या कहेंगी? ये तो पूरी गंवार लग रही है।
आलिया, माँ गाँव में रहती थी इसलिए ऐसी हैं। तुम आज ही माँ के साथ जाकर उनकी पसंद की शॉपिंग करवा देना।
इनके साथ घर के अंदर रहना मुश्किल है, बाहर तो मैं कभी भी ना जाऊँ। रोहन को आलिया पर गुस्सा आ जाता है।
माँ, ओ माँ। हाँ बेटा।
वो माँ को ले जाने के लिए उनका हाथ पकड़ता है कि
अरे माँ, तेरे हाथ अभी तक इतने कड़े हैं, तूने इसका कोई इलाज नहीं किया? अरे बेटा, इसका कोई इलाज नहीं। वैसे भी मुझे कोई शर्म नहीं कि मेरे हाथ मुलायम नहीं है, क्योंकि इन्हीं हाथों से मेहनत कर मैंने तुझे बनाया है बेटा।
अगले दिन।
माँ, मैं ऑफ़िस जा रहा हूँ, कुछ लाना हो तो आलिया को बोलकर फ़ोन करवा देना।
रोहन के जाने के बाद। आप ना आज कमरे में ही रहिएगा, घर में पार्टी है, मेरी सहेलियाँ आ रही हैं, मैं उन लोगों के सामने आपको नहीं ला सकती हूँ।
ठीक है बहू, लेकिन तुम कहो तो मैं कुछ खाने को बना दूँ तुम लोगों की पार्टी के लिए।
वो लोग सिर्फ़ कॉन्टिनेंटल या थाई फ़ूड ही खाते हैं।
<laughs> कोई बात नहीं, कभी इंडियन खिलाने वाला कोई मिला नहीं होगा ना। <laughs> मैं बनाकर कमरे में चली जाऊँगी।
जैसे आपकी मर्ज़ी। आलिया के घर उसकी दोस्त आती हैं, पार्टी होती है। अरे वाह आलिया, ये क्या है खाने में? बड़ा ही स्वादिष्ट है। यार इसकी रेसिपी मुझे चाहिए हाँ। और ये दाल, ओ my God, मैंने तो किसी फाइव स्टार में भी ऐसी दाल नहीं खाई है। यार तू कुक को यहाँ बुलाना। अब आलिया घबरा जाती है। हाँ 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 क्यों नहीं? माँ जी जरा बाहर आइए। आलिया की सास सिंपल सी साड़ी और गाँव के अंदाज में आती है।
अरे बहू, क्या हुआ? खाना पसंद नहीं आया क्या?
बहू? <laughs> अरे ये गाँव से दिखने वाली औरत तुम्हें बहू क्यों बोल रही है? कौन है ये? अब, ब, ब, वो वो हमारी नई नौकरानी है। सास बहू की बात सुनकर बहुत दुखी हो जाती है। वो सर झुकाकर जा ही रही होती है कि एक सहेली बोल पड़ती है। अरे कहाँ जा रही हैं माँ जी? वो उठकर उनके पैर छूती है।
जीती रहो बेटा।
क्या है ना, आपकी शक्ल बिल्कुल मेरी माँ जैसी है। पता है आलिया, मैं शहर पढ़ने आई और फिर शहरी हो गई, लेकिन मेरे माँ पापा तो आज भी गाँव में रहते हैं, <laughs> बिल्कुल इनके जैसे ही हैं। आप यहाँ बैठिए ना आंटी, आप सच में बड़ी खूबसूरत है और आपके हाथ का खाना तो लाजवाब है। काश ये मेरी सास होती। <laughs> सभी सहेलियाँ सास को घेर कर बैठ जाती हैं और उनसे खाने की रेसिपी पूछ रही होती है कि तभी घर की बेल बजती है और रोहन आता है।
अरे क्या बात है, आज आप लोग हमारे घर में? और ये लोग तो मुझे आलिया से ज़्यादा माँ की सहेलियाँ लग रही हैं।
क्या ये आपकी माँ है? लेकिन आलिया ने तो कहा कि ये उनकी नौकरानी है और इन्होंने भी नहीं बताया।
वो नहीं बताएँगी, क्योंकि उनके लिए बच्चों की इज़्ज़त और उनकी खुशी सबसे पहले है।
मुझे माफ़ कर दो, मुझे इन्हें तुम लोगों से मिलवाने में शर्म आ रही थी कि तुम लोग क्या कहती। अरे अब तो हमें शर्म आ रही है कि तुम हम लोगों की सहेली हो। हाँ, जो माँ जैसी सास को नौकरानी बोले वो हमारी सहेली नहीं हो सकती। ये बोलकर सभी वहाँ से जाने लगती है कि सास बोलती है।
आलिया की तरफ़ से मैं तुम लोगों से माफ़ी मांगती हूँ। उसने जो कहा उसके लिए मैं उसे माफ़ करती हूँ। अब तुम लोग भी उसे माफ़ कर दो, क्योंकि अगर तुम लोगों ने उससे दोस्ती तोड़ी तो फिर मेरे हाथ का खाना कैसे खाओगी?
नहीं नहीं आंटी, ज़रूर आएँगे, लेकिन अब आलिया की नहीं बल्कि आपकी सहेली बनकर।